Ragi का पराठा बनाने के लिए मैंने 250 ग्राम ragi का आटा लिया है। इसे मड़वा का भी आटा कहते हैं। मार्केट में ये आसानी से मिल जाते हैं। ये 250 ग्राम है। इसे अच्छे से छान लेंगे। इसमें छोटे-छोटे कण होते हैं, उसे निकाल के हटा देंगे। कुछ मसाले हैं, पराठा इससे बहुत ही टेस्टी लगता है। एक प्याज को मैंने बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट लिया है, kalonji, ajwain, नमक, घी, इन सभी को मिक्स करेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी रखकर इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। अब इसके न ज़्यादा बड़े और न ज़्यादा छोटे medium size के हम बॉल बना लेंगे। मैंने इतने आटे से पाँच बॉल बनाया है। चकला लेंगे, इस पर एक पन्नी रखेंगे, थोड़ा सा इस पर घी लगाएंगे, आटे को रखेंगे, ऊपर से एक प्लास्टिक और रखेंगे और इसे हम पतला मनचाहा आकार में बेल लेंगे। आप इसे जितना बड़ा चाहें, पतला चाहें उतना बेल सकते हैं। ये बिल्कुल नहीं टूटेगा। देखिए कितना अच्छा से इसे मैंने रोटी की तरह पतला बेल लिया है। अब इसकी एक साइड का पन्नी हम निकाल देंगे। तवे को मैंने गर्म कर लिया है, इसे मैंने मीडियम आंच पे रखा है। अब हथेली पे रखेंगे और दूसरे साइड का भी पन्नी निकाल देंगे। एक साइड से जब रोटी सिक जाए तभी हम इसे पलटेंगे, नहीं तो ये बीच से टूट जाता है। ऊपर से घी डालेंगे और इसे दोनों तरफ से हम सेक लेंगे अच्छे से। देखिए तैयार हो गया है। मैं एक रोटी और बना के दिखाती हूँ आपको। आप चाहें जितना इसे पतला और इसे अपने हिसाब से बड़ा या छोटा बना सकते हैं। ये बिल्कुल नहीं टूटता है। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।
अगर ये बीच से थोड़ा सा टूट भी जाए तो हम इसे गीले में ही इसे सेट कर देंगे। अब आप जितना चाहे उतना रोटी बना सकते हैं, बहुत ही झटपट में बन जाते हैं। देखिए कितना ये पतला और कितना ये कुरकुरा बना है, बच्चे लोग बहुत पसंद करेंगे। आप ज़रूर ट्राई करें। आज मैं घिउरे की सब्ज़ी के साथ सर्व कर रही हूँ।